Hi guys, this is Aditya from spoken English Guru channel. एक बार फिर से आपका स्वागत है daily use english sentences के इस वीडियो लेक्चर में। आइए शुरुआत करते हैं सेंटेंसेस की। वो कहां कहां जाता है और कब कब। कहां कहां के लिए आप यूज करते हैं वेयर ऑल, और कब कब के लिए आप यूज करते हैं how often. तो सेंटेंस आप कैसे बनाएंगे? Where all does he go and how often. Car होना मेरी दिली इच्छा है, यानी मेरे पास एक कार हो ये मेरी दिली इच्छा है। दिली इच्छा के लिए मैं क्या कह सकता हूं? Whole hearted will. To have a car is my whole hearted will. ऐसा घर होना मेरा सपना था। To have such a house was my dream. वो खिड़की से झांक रहा था। He was peeping through the window. मैंने किसी के साथ क्या गलत किया है? What wrong have I done to anyone? आप मेरे गवाह हो। गवाह को कहते हैं witness. You are my witness. जुबान फिसल गई। जुबान फिसल गई, इसके लिए आप कह सकते हैं it was a slip of tongue. इंसानियत नाम की भी कोई चीज होती है। There is something called humanity too. मैंने कैरम में एक बार में दो गोटियां डाल दी। कई बार ऐसा होता है कैरम जब आप खेलते हैं तो दो गोटियां एक साथ पॉट में डाल देते हैं। तो इसे आप किस तरह से इस सेंटेंस को बना सकते हैं? I potted two pieces in one go in carrom. Carrom में एक बार में, एक बार में के लिए आप क्या यूज कर रहे हैं? In one go. Two pieces यानी दो गोटियां, गोटी को आप पीस कहते हैं, और पॉट ये एक वर्ब भी है। पॉट का मतलब होता है पॉट में डालना, और इसकी सेकंड फॉर्म का यूज किया गया क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है अफर्मेटिव। मेरे हाथों की चमड़ी सिकुड़ गई है। चमड़ी यानी स्किन सिकुड़ गई है। The skin of my hands is wrinkled. उसके चक्कर में मत पड़ो। उसके चक्कर में मत पड़ो यानी उस पर भरोसा करके मत बैठ जाओ। Don't rely on him, या फिर आप कह सकते हैं don't depend on him. Rely करना यानी भरोसा करना, डिपेंड हो जाना उस व्यक्ति पे। मैं अपने मन की करता हूं। I have my own ways. आपने मेरे मन की बात कह दी। You spoke out my mind. मैं दुविधा में हूं कि क्या करूं। I am in a dilemma what to do. तुम कुछ भी करो मुझे फर्क नहीं पड़ता। You do anything I don't care. उसकी प्रतिभा काबिले तारीफ है। His talent is praiseworthy. इसके जिम्मेदार तुम हो। You are responsible for this.
मेरा तुम्हें दुख पहुंचाने का कोई इरादा नहीं है। यहां पर आप मीन का यूज करते हैं, I don't mean to hurt you. और इसी सेंटेंस को अगर पास्ट में आप कहें मेरा तुम्हें दुख पहुंचाने का कोई इरादा नहीं था, तो आप कहते हैं I didn't mean to hurt you. उसकी जान में जान आई। ऐसा अक्सर आपको कहने की जरूरत पड़ती है। जैसे मान लीजिए आप एग्जाम में आप सोच रहे थे कि आप फेल हो जाएंगे, लेकिन आप पास हो जाते हैं, तो आपकी जान में जान आ जाती है। उसकी जान में जान आई। He heaved a sigh of relief. मन तो किया कि उसे थप्पड़ मारूं, यानी मैंने ऐसा महसूस किया, महसूस किया, I felt like slapping him. जिस भी काम को करने का मन किया उसकी आईएनजी फॉर्म। जैसे मैं आपसे कह सकता हूं मन तो किया कि मैं उसे डांटूं, I felt like scolding him. मन तो किया कि मैं उसे पीटूं, I felt like beating him. मन तो किया कि मैं उससे बात करूं, I felt like talking to him. आपकी आवाज कट रही है। फोन पर आप किसी से बात करते हैं, कई बार ऐसा होता है आवाज कटती है, तो आप कह सकते हैं your voice is breaking up. आपकी आवाज हल्की आ रही है, इसके लिए आप कहते हैं your voice is low. आपकी आवाज नहीं आ रही, कई बार ऐसा होता है फोन पर आवाज नहीं आती, तो आप कहते हैं आई कांट हियर यू। मैं तो बस मजाक कर रहा था, I was just kidding. आप मेरे साथ मजाक कर रहे हैं क्या? Are you kidding with me? आपका दिमाग तो ठीक है? Are you in your senses? हमने सिक्के को उछाला और हेड्स आया। सिक्के को उछाला यानी सिक्के को टॉस किया। We tossed the coin, it came down heads. हमने टॉस किया और टेल्स आया। यहां पर भी देखिए सिक्के को उछाला, टॉस किया यानी सिक्के को उछाला। We tossed the coin, it came down tails. वक्त किसी का इंतजार नहीं करता। बहुत ही फेमस कहावत है, टाइम वेट्स फॉर नन। तो इस तरह से कई सेंटेंसेस आपके सामने आए। ये सभी sentences spoken English Guru daily use English sentences की बुक से लिए गए हैं। इस तरह के इंटरेस्टिंग सेंटेंसेस को मैं इंस्टाग्राम और फेसबुक में रोज आपके साथ शेयर करता हूं। एक सेंटेंस रोज शेयर करता हूं। अगर आप इंस्टाग्राम और फेसबुक में मेरे साथ नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you so much for watching this video guys. See you in the next video lecture. Take care and good bye.